नमस्कार देखर आप सेटी पोस्ट लाइफ और मैं हूँ आपके साथ पूछा शर्मा बुंबई में होने फाल इंडिया गटबंधन की बैटर को लेकर फनेवन प्रयावरंट मंच्री 23 प्रताप यादब की प्रतिकिरिया सामने आई है बताते चले आपको की देश प्रताप ये दावा करते हुए नजरा है कि 2024 और 25 में सिर्फ और सिर्फ महा गटबंधन की सरकार बनेगी इसी के साथ साथ उन्होंने कहा कि हमने पहले ही भविश्वानी कर दी है कि 2024 और 25 में महा गटबंधन की सरकार आएगी केंद्री में जो सरकार होगी वो सिर्फ और सिर्फ महा गटबंधन की होगी इसी के साथ साथ उन्होंने कहा कि जो बुंबई में बैटक होने वाली है इस बैटक से बहुत कुछ साफ हो जाएगा इसी के साथ साथ बताते चले आपको उन्होंने कहा कि निश्चित तोर पर जिस तरह से विपक्षी दल एकजुट हुए है उसको चंता का भी साथ पूरे देश से मिल रहा है और कही न कही इस बार मोधी सरकार को गदी से उतारने में हम लोग सफल होंगे देश की चंता महंगाई से बेरोज़कारी से पूरी तरह से परेशान है ऐसे मिल मोधी सरकार को गदी से हटाने को लेकर चंता भी इंडिया गटबंधन का साथ दे रही है जब उनसे सवाल किया गया कि क्या मुखमंतोर नितीश कुमार प्रधान मंट्री को उमिदवार हो सकते है तुन्होंने कहा कि यह अभी तैन नहीं किया गया है लेकिन अभी विपक्षी एक ताः पूरे देश मेहोश को लेकर प्रयास चर रहा है मुल्कमेंटरों नी तीश कुमार भी इसी प्रयास को लेकर आगे बढ़ रहे हैं कहते विनसरा वन एवं प्रयावरन मंत्री तीश प्रताव यादव इसी के साथ क्या कुछ कहते विनसरा आरे तेश प्रताव यादव पहले आप वो सुने वो बादा करते हैं कि उनकी रक्षा करने का तब बंड बिभाद के तरफ से हर एक साल रक्षा बंधन के पावन अवसर पर यहां पर राखी जो हम लोग ब्रिक्षों को बांदते हैं हम इसलिए बिभाद के ताकि हमें फल देते हैं और वो हमारी रक्षा करते हैं जो ब्रिक्ष होते हैं इसलिए हम लोग उनको राखी बांदने का हम लोग काम करते हैं किस तरह से पूरा देश देख रहा है और हमारा जो इंडिया का जो बैठाग है जो सुर्वात हुआ है उसमें सब लोग गये हैं तो है कि एतिहासिक और समझीए कि 24-25 में भाजपा का पूरे तरीके से सफाया नहीं करता है अब देखेए कौन उसमें क्या थे करेंगे यहम नहीं थे करेंगगे मुकाबला तो होई रहा है रिजल्ट भी सामने आ रहा है पूरे लोग देख रहे हैं आप लोग इस देख रहे है देखिए हम शुरू सेखना रहे हैं 24-25 में हमारा भाई सुमानी है कि इंडिया पूरे तरीके से जैसे पहले था और अब नए तरीके से नए सोच के साथ पूरे देश को परिवर्तन करने आ रहा है इंडिया कट बंधन की बैटक को लेकर क्या कुछ कहते वे नज़र आ रहे थे वन एवन प्रियावरन मंत्री तीश प्रताप यादफ सुना आपने साथ तॉप उन्होंने कह दिया कि इस बैटक के बाद बहुत को साथ हो जाएगा इसी के साथ साथ उन्होंने कहा कि वो जो भविशवानी करते हैं वो कभी भी गलत नहीं होती है उन्होंने कहा कि हमने पहले ही वविशवानी कर दिया कि 2024 में सिर्फ महागरबंधन की सरकार आएगी इसी के साथ क्या कुछ कहते वे नज़र आ रहे थे वन एवन प्रियावरन मंत्री तीश प्रताप यादफ सुना आपने तो फिलाल के इस खबर में बचितना ही तमाम छोटी बड़ी चानकारी के लिए बने रहें सिटी पोस्ट लाइब के साथ इस वीडियो को लाइक करे शेयर करे और चैनल को सब्स्ट्राइब करना ना भूले धन्यवाद